किसी ने कुछा डॉक्टर्स का दिल इतना मजबूत क्यूं होता है जवाब आया कि कमजोर दिल वाले तो डॉक्टर्स बन भी नहीं सकते क्योंकि डॉक्टर्स बनना नहीं है आसान इतना तु समझ लो तुम एक आग का दरिया है और डूब के जाना है कहते हैं इस दुनिया में तीन भगवान होते हैं मा जो जनम देती है बाप जो जीना सिखाता है और तीसरा भगवान होता है डॉक्टर जो जान बचाता है क्या है आप में वो जुनून वो डेडिकेशन खुद को आग में जलाने का जिगरा क्योंकि दोस्त ये जर्णी आसान नहीं अगर उस इंसान के दर्जे तक पहुँचना है जिसे सब भगवान मानते हैं तो मेहनत तो करनी ही पड़ेगी और इतनी बे इंतहा करनी होगी कि दिन रात का फरक भूल जाओ इंस्टा, फेस्बुक, दोस्तों की मस्ती सब भूल जाओ और जला दो खुद को इस आग में मिलका सिंग, ये आपकी जिन्दगी की आखरी रेस साबित हो सकती है तोड़ूना भी वैसे ही ये दो-तीन साल की बात नहीं है, ये जर्नी बहुत लंबी है, ये जर्नी बलिदान मांगती है, ये जर्नी समर्पन मांगती है कैसे कर लेते हैं लोग इतना विश्वास डॉक्टर्स पर अपनी अपने परिवार की जान की जिम्मेदारी कैसे सौप देते हैं एक डॉक्टर को कहां से आता है इतना विश्वास नॉलिज ये उस डॉक्टर की तपस्या का नतीजा है मेहनत का नतीजा है कि वो एक ऐसा इंसान बन पाता है जिस पर लोग आँख बंद करके भरुसा कर सकें समर्पन जब आपके लिए एक इंसान की जान बचाना ही सब कुछ हो ना दोस्तों की पार्टीज ना बर्डे सेलिब्रेशन्स कुछ भी माइने ना रखते हो जब एमरजेंसी वर्ड आपके लगों में दोड़ता हो और ओटी के अंदर आप दुनिया की सारी चिंताएं परेशानिया भूल जाते हो बस आपका एक ही मकसद होता हो एक इंसान की जान बचाना और उसकी फैमिली से ये कहपाना कि मरीज को होश आ गया है और उसकी जान अब खत्रे से बाहर है लेकिन साथ मैं मजबूत दिल लगकर ये कहपाना कि क्या आप इतना बड़ा काम कर पाएंगे जब आप अभी से घबरा रहे हैं कि मेरा स्लेबस कंप्लीट नहीं हुआ है मुझे ये सब्जेक्ट समझ नहीं आ रहा है क्या होगा अगर मेरा एक्जाम अच्छा नहीं गया क्या कभी एक डॉक्टर ये सोचता है कि क्या होगा अगर आपरेशन अच्छा नहीं गया क्या होगा अगर वो मरीज की जान नहीं बचा पाया नहीं दोस्तों वो ऐसा नहीं सोचता है उसे पता है उसे अपना 100% देना है ताकि मरीज की जान बच जाए क्या आप में है वो हिम्मत कि खुद को आईने में देखो तो ये बोल पाओ कि हाँ मैं ये एक्जाम किसी भी हालत में क्लियर कर लूँगा क्यूंकि मैंने अपना 100% दिया है ये प्रतिग्या लो कि आप घबराओगे नहीं ये प्रतिग्या लो कि आप अपना 100% होगे ये प्रतिग्या लो कि आप बिना रुके अपने लक्श की तरफ चलते रहोगे और जीत हासिल करके रहोगे झाल झाल झाल